Welcome to my channel my students, आप कैसे हैं? आज आप मेरे साथ सीखेंगे ElementaryComputer के बहुत सारे MCQs। अगर आप competitive exam के लिए तैयारी कर रहे हैं या फिर अगर आप सेम थ्री में हैं, आपका पेपर ComputerScience है और उसमें MCQs question आने वाला है, तो फिर ये video आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। आप video को पूरा वॉच कीजिएगा। फर्स्ट टाइम अगर आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और दूसरों को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले स्क्रीन पे देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। सॉफ्टवेयर का मुख्य काम क्या होता है? ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और पूछा जाता है कि सॉफ्टवेयर का मुख्य काम क्या होता है। What is the main function of software? Software आपको पता है सॉफ्टवेयर क्या होता है। hardware और सॉफ्टवेयर computer के दो फील्ड होते हैं और सॉफ्टवेयर में हम लोग क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर के थ्रू हम लोग क्या उसमें काम करते हैं और सॉफ्टवेयर क्या करता है, hardware को इंस्ट्रक्शन देता है। यानी जो हम यूज़ कर रहे हैं, computer मॉनिटर है, सीपीयू है, तो हम इस सीपीयू में या मॉनिटर में या कीबोर्ड में जो भी इंस्ट्रक्शन डालते हैं वो with the help of software से ही डालते हैं। तो सॉफ्टवेयर का मेन काम क्या होता है, to give instructions to hardware. पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? क्योंकि सॉफ्टवेयर जो है दो टाइप का होता है, एक होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ठीक है, ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ पहले। So which of the following is an example of system software. वैसे सॉफ्टवेयर जो computer को चलाता है उसे हम कहते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो इसमें आप देखें Windows 10, ये आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर का ऑप्शन है, सही है, तो इस आप ऑप्शन बी पे टिक लगाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उपयोग किस लिए किया जाता है? अभी मैंने आपको बताया सॉफ्टवेयर के दो पार्ट्स होते हैं, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसमें हम और आप काम करते हैं, जैसे मैं अभी काम कर रहा हूँ एम एस वर्ड में, this is an example of application software. So application software किस लिए यूज़ किया जाता है? सिस्टम को चालू करने के लिए बिल्कुल भी नहीं। To perform specific task, yes of course ये कर सकते हैं, यही है। नेटवर्क को मैनेज करने के लिए तो ये भी नहीं है। तो हमारा क्या है, सबसे स्पेशल या स्पेसिफिक टास्क किया जाता है उसको हम कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के भी दो कैटेगरीज होते हैं, एक होता है कस्टमाइज और दूसरा होता है पैकेज। जैसे मैं एम एस वर्ड में कर रहा हूँ, ये अब ये, ये पैकेज के अंदर आएगा। और अगर पर्टिकुलर कोई अपनी ऑर्गेनाइजेशन का, अपने फर्म का, अपनी कंपनी का सॉफ्टवेयर अगर बनाता है तो वो कहलाता है कस्टमाइज सॉफ्टवेयर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, कौन सा सॉफ्टवेयर मुफ्त में उपलब्ध उपलब्ध होता है? यानी फ्री में कौन सा सॉफ्टवेयर मिल जाता है? लाइसेंस सॉफ्टवेयर तो मिलता नहीं है, फ्रीवेयर ही मिलेगा। ठीक है, आ, ये तो मिलेगा ना, शेयरवेयर भी नहीं, प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर भी नहीं मिलेगा, तो ये आपका फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर जो है सॉफ्टवेयर मिलेगा गूगल पे या आप जहाँ से सर्च करते हैं। नेक्स्ट है सॉफ्टवेयर बग्स को ठीक करने के लिए। बग्स क्या होता है? ये एरर होता है, ठीक है ना, इसको ठीक करने के लिए किसे उपयोग किया जाता है? तो पैच है, कंपाइलर है, डिबगर है, एंटीवायरस है। तो ये तीनों नहीं है, आपका सही क्या, पैच एक सॉफ्टवेयर है जो आपके सिस्टम में जो प्रॉब्लम्स होते हैं, एरर्स को, उसको ठीक करता है, उसको हम पैच कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? Which of the following is an example of open source software. निम्नलिखित में कौन सा सॉफ्टवेयर ओपन सोर्स है? ओपन सोर्स आप देखें Windows है, Linux है, फोटोशॉप है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है। तो यहाँ पे आपका कौन सा ऑप्शन है? Linux जो है ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, सॉफ्टवेयर विकास के लिए कौन सी भाषा उपयोग होती है, यानी which language is use to for software development. Software बनाने के लिए कौन सा भाषा? तो H T M L web page के लिए डिज़ाइन किया जाता है, एस क्यू एल डेटाबेस के लिए डिज़ाइन किया जाता है, सी प्लस प्लस जो है ये सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किया जाता है सी प्लस प्लस का यूज़ करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? यानी ये सारे क्वेश्चन सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है। सॉफ्टवेयर को टेस्ट किस लिए किया जाता है, क्या उसका रीज़न है? तो ऑब्वियसली सॉफ्टवेयर बनने के बाद चेक करते हैं उसमें एरर है या नहीं है। तो ये ऑप्शन भी आपका सही होगा, to find errors in the software. Software में जो त्रुटियां होती है, जो कमी होती है, उसको चेक करने के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक प्रोग्रामिंग भाषा है? Which of the following is a programming language. तो ये सारे में कौन सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज? एच टी पी है, जावा है, T C P, H T M L है। तो यहाँ पे आपका जावा जो है ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ठीक है, अगला देखते हैं, कौन सा सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम का हिस्सा नहीं होता है? Which of the following is not part of an operating system? Kernel, web browser, file manager, device browser. तो ऑब्वियसली ये, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम पार्ट है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट नहीं है। तो ऑप्शन ये तो नहीं होगा सही, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सॉफ्टवेयर लाइसेंस का मतलब क्या होता है? What does a software licence mean? Software licence का मतलब क्या होता है? इसका जैसे पहला ऑप्शन है फ्री डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सॉफ्टवेयर, फिर दूसरा क्या है right to use the software. ये ऑप्शन बी जो है सही है, यानी सॉफ्टवेयर का उपयोग करने का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सॉफ्टवेयर डिज़ाइन के किस चरण में सॉफ्टवेयर का मॉडल बनाया जाता है? ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्वेश्चन आ गया तो इसमें भी हम लोग देख लेते हैं। सॉफ्टवेयर डिज़ाइन के किस चरण में सॉफ्टवेयर का मॉडल बनाया जाता है? तो डिज़ाइन चरण में, डिज़ाइन स्टेप में सॉफ्टवेयर का मॉडल बनाया जाता है, but this is not very important for basic exam question. Okay, program को रन करने से पहले कौन सॉफ्टवेयर त्रुटियों को चेक करता है, ये पूछ सकता है एग्जाम में। यानी जब प्रोग्राम बना लिया गया, अब प्रोग्राम में एरर है क्या नहीं है उसको चेक करने के लिए आपके पास कंपाइलर होता है। कंपाइलर क्या एक सॉफ्टवेयर ही है, ये चेक करता है प्रोग्राम में जितने भी एरर्स वगैरह हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? बताइए इसमें से कौन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अभी हमने आपको बताया था एम एस, हमने बताया था एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसमें हम लोग काम करते हैं, पर स्पेसिफिक टास्क करते हैं। तो Linux तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, डॉस सिस्टम सॉफ्टवेयर है, एंड्रॉयड तो ऑपरेटिंग सिस्टम यानी सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो हमारे पास बचा क्या, एम एस एक्सेल, ये सही ऑप्शन हुआ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सॉफ्टवेयर में आने वाले नए फीचर्स को क्या कहा जाता है? यानी जो नया चीज़ आता है, जैसे हमारे और आपके मोबाइल में जो नया फीचर्स आता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसको अपग्रेड करते हैं, ठीक है, उस फीचर्स को क्या करते हैं, अपग्रेड करते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा सॉफ्टवेयर वायरस को पहचानने और हटाने में काम करता है? Which software is use to which software is use to detect and remove viruses? तो एंटीवायरस, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन, ठीक है। सॉफ्टवेयर में लगातार सुधार और देखभाल किसे कहा जाता है? Which is what is continuous improvement and maintenance of software called? तो सॉफ्टवेयर बनने के बाद सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस एक ऐसा स्टेप है जहां पे सॉफ्टवेयर को देखभाल किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? ये भी एग्जाम के लिए आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, बट क्वेश्चन आ गया तो देख लीजिए। What is the main purpose of software engineering? Software engineering का मेन पर्पस क्या है? hardware बनाना नहीं, क्या करना, to design and develop software. Software engineer लोग क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर को बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सॉफ्टवेयर उपयोगकर्ताओं को डाटा विश्लेषण में मदद करता है? Which software helps user analyse data? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें आप देखेंगे एम एस एक्सेल जो सही ऑप्शन है, एम एस एक्सेल एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जहां पे डेटा का ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, डेटा से रिलेटेड बहुत काम होते हैं, डेटा एनालिसिस होते हैं, डेटा मैनिपुलेशन होते हैं, फार्मूलाज यूज़ किया जाता है। तो ये बहुत ही पावरफुल और इफेक्टिव सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। और क्वेश्चन है, यस, एक और क्वेश्चन बच गया, आई थिंक ट्वेंटी क्वेश्चन है। तो लास्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर डेटा बैकअप के लिए उपयोग किया जाता है? Which of the following software is used for data backup? Data backup के लिए कौन सा, जो भी हमारे पास बैकअप सॉफ्टवेयर होगा उसके लिए क्या करेंगे हम, डेटा जो हमारी इन्फॉर्मेशन है या डेटा है उसको हम बैकअप कर सकते हैं ताकि बाद में कभी भी हम उसका यूज़ करें, सिस्टम क्रैश कर जाए, डिजास्टर कुछ हो जाए, तो हम फिर बैकअप का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हमने आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको सीरीज़ हमने आपको बताएं। अब आपने करना क्या है, एक एक क्वेश्चन को समझना है और पढ़ना है, और उसके बाद एग्ज़ाम में जब भी आएगा तो डेफिनेटली आप इसको अच्छे से लिख सकते हैं। याद रखिएगा कि अगर आप नहीं पढ़ के जाएंगे तो MCQs होता है तो गलत भी आप ऑप्शन पे, गलत ऑप्शन पे आप टिक लगा सकते हैं। तो आज का ये पूरा क्वेश्चन जो था ट्वेंटी क्वेश्चन, ये सॉफ्टवेयर से रिलेटेड था। अब अगर आप सेम थ्री में हैं, सेम थ्री में हैं तो आपका पेपर है एलिमेंट्री computer, जिसका कोड है सेक थ्री है। अगर आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हैं या फिर अगर आप सी बी सी एस के स्टूडेंट हैं तो आपका इस पेपर का कोड क्या है, सेक वन है। दोनों का सिलेबस नाइन्टी परसेंट सेम है, एक यूनिट बस थोड़ा सा चेंजिंग है। तो आप दोनों के लिए ये वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से पढ़िए और इसको दूसरों को ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you very much.